Hello everyone, welcome to my channel Bhadani food corner. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वेज नरगिसी कोफ्ता की रेसिपी। बहुत ही अच्छी रेसिपी है फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखिएगा। अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। तो यहाँ पे मैं 150 ग्राम पनीर ली हुई हूँ, जिसे ग्रेट कर ली हुई हूँ। इसमें से दो से तीन चम्मच इतना हमें अलग कर लेना है। यहाँ पे मैं पनीर को अलग क्यों कर रही हूँ आगे की रेसिपी में बताऊँगी। तो इसे रखते हैं साइड में। इसके बाद इसमें बाकी की सारी चीज़ें मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच काजू और किशमिश को बारीक कट करके मैं ले रही हूँ। बहुत ही छोटे छोटे पीस में कट करना, बड़े पीसेज में नहीं कट करना। और इसमें आप बादाम भी डाल सकते हो छोटे छोटे टुकड़ों में करके। इसके बाद इसमें एक छोटा चम्मच डाल देंगे ग्रेट किया हुआ अदरक। वन फोर टी स्पून मैं डाल रही हूँ काली मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। थोड़ा सा नमक लेंगे। अब इसे मिक्स कर लेते हैं। हाथों की सहायता से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे कि इसमें इसमें स्मूथ टेक्सचर देना हमें। तो बहुत ही अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। तो ये देखिए पनीर जो हमारा मिक्स हो चुका है। अब ले लेते हैं इस पनीर को। तो इसमें थोड़ा सा मैं यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ, बहुत ही थोड़ा सा डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, बहुत ही थोड़ा सा हमें हल्दी डालना। आप चाहे तो फूड कलर का इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ पे मैं पाँच मीडियम साइज का बॉईल किया हुआ आलू लिए हुए हूँ। इसी आलू में से मैं यहाँ थोड़ा सा एक से दो चम्मच इतना इस पनीर में मैं मिक्स करूँगी। आप चाहें तो सिर्फ पनीर से भी इसे बना सकते हो। पनीर को पहले मिक्सी में टर्न कर लीजिए, बहुत ही अच्छा सा स्मूथ टेक्सचर आ जाएगा। उसके बाद बाकी की चीज़ें आप इसमें मिक्स कर सकते हो। मैं यहाँ थोड़ा सा आलू मिक्स कर दे रही हूँ ताकि इसमें बहुत ही अच्छे से बाइंडिंग आ जाए। तो इसे बहुत ही अच्छे से हमें मिक्स करना है। तो ये देखिए कितना अच्छा सा येलो कलर आ गया है। यहाँ पे मैं वन फोर टी स्पून इलायची का पाउडर डाल रही हूँ ताकि इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आए। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब बारी आ जाता है आलू का। तो यहाँ आलू में मैं हाफ टी स्पून डाल रही हूँ इलायची पाउडर, हाफ टी स्पून ही यहाँ मैं ले रही हूँ कस्तूरी मेथी का पाउडर, हाफ टी स्पून डाल देंगे नमक, हाफ टी स्पून ही हमें डालना है धनिया का पाउडर और हाफ टी स्पून ग्रेट किया हुआ जिंजर अदरक, थोड़ा सा डाल देंगे हरा धनिया। अब इन सबको मिक्स करते हैं। इसमें बाइंडिंग देने के लिए मैं यहाँ ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये फ्रेश ब्रेड क्रम्स है। तीन ब्रेड मैं ले ली हुई थी, उसे मिक्सर में डाल करके टर्न कर लेना। तो इस तरह से ब्रेड क्रम्स मिल जाता है। आप चाहे तो जो ड्राई वाला ब्रेड क्रम्स होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर कॉर्नफ्लावर, अरारोट कुछ भी डाल सकते हो।
और ब्रेड क्रम्स या फिर अरारोट जो भी चीज़ का आप इस्तेमाल कर रहे हो, आपका आलू के मॉइस्चर के ऊपर डिपेंड करता है कि उसमें कितना क्वांटिटी में जाएगा। तो अच्छे से हमें मिक्स करके इसका इस तरह से बराबर भागों में कर लेना है। kofta आप अपने पसंद के अनुसार बड़े छोटे बना सकते हो। तो यहाँ पे मैं पाँच बॉल तैयार किए हुए हूँ। अब इसी तरह से येलो वाला जो पार्ट है उसका भी हमें पाँच ही बनाना है। बस ध्यान ये रखना है कि येलो वाला पार्ट सबसे छोटा होना चाहिए। बहुत ही अच्छा सा स्मूथ करते हुए हमें छोटे छोटे बॉल बनाना है। तो ये येलो वाला बॉल जो है बन के तैयार हो गया, इसे रखते हैं और पनीर वाले बॉल बना लेते हैं। तो इसे इस तरह से बाइंड करते हुए हमें इस तरह से बनाना है। अब क्या करना है, इसको हमें बिल्कुल पतला सा लेयर बनाना, फ्लैट करना है। और येलो वाला बॉल को हमें इस तरह से कवर करते हुए बॉल बनाना है। ये देखिए, अगर आपको लग रहा है कि येलो वाला बॉल थोड़ा बड़ा हो रहा है पनीर के हिसाब से, तो आप थोड़ा बहुत छोटा करके साइड में रख सकते हो। ये देखिए, हमें इस तरह से बना लेना है। इसी तरह से सभी को बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा वाइट बॉल तैयार हो गया है। अब इसे हमें क्या करना है, जो आलू वाले मिश्रण है उसके अंदर हमें भरना है। तो बहुत ही अच्छा सा फ्लैट करेंगे, पहले पतला सा लेयर बनाएंगे इसका, उसके बाद इस तरह से कवर कर देंगे। ऐसे हमें ओवल शेप में बनाना है, जैसे अंडा होता है वैसे हमें बनाना है। बहुत ही अच्छा स्मूथ करके हमें बनाना है, हल्के हल्के हाथों से इस तरह से बनाना है। ये देखिए, इसी तरह से सभी को बना करके तैयार कर लेंगे। kofta यहाँ मैं थोड़ा बड़े साइज का बना रही हूँ, आप चाहे तो छोटे साइज का बना सकते हो। kofta बनाते समय बस ध्यान ये रखना है कि इसका लेयर हो एक एक करके होना चाहिए, सभी लेयर दिखना चाहिए जितना हमने कवर किया है। तो ये देखिए, हमारा ये वाला भी बन के तैयार हो गया है। अब फ्राई करने से पहले कॉर्नफ्लावर में मैं थोड़ा सा डस्ट करूँगी, जिससे क्या होगा, kofta फटने का डर नहीं रहेगा। बहुत ही हल्का हल्का सा हमें डस्ट करना है, बहुत ज़्यादा डस्ट नहीं करना है। तो इस तरह से हमें इसमें रोल करते हुए हर एक तरफ से कॉर्नफ्लावर को लगा लेना है और एक्स्ट्रा जो है उसे इस तरह से निकाल देना है। इसी तरह से सभी को कॉर्नफ्लावर में लपेट लेंगे, अच्छे से डस्टिंग इसका करेंगे। अब फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए ऑयल पहले अच्छे से गर्म कर लीजिए, उसके बाद थोड़ा सा लो फ्लेम कर दीजिए और फिर kofta डालिए। और एक साथ में सारे kofta को फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा ऊपर से तेल डाल देंगे।
और एक तरफ से जब थोड़ा सिक जाए उसके बाद हमें इसे पलटना है। अब बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में भी kofta को हमें फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से जल जाएगा और नीचे से कच्चा रह जाएगा। kofta खाने में अच्छा टेस्ट नहीं आता उस तरह से फ्राई करने से। तो ये देखिए एक तरफ से सिक चुका है, इसे पलट लेते हैं। और kofta फ्राई करते समय ऑयल का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो भी नहीं रहना चाहिए। अगर लो रहेगा तो क्या होगा, फट जाएगा। तो देखिए हमारा जो kofta है बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो kofta हमारा फ्राई हो गया। अब ग्रेवी का तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं दो प्याज और तीन टमाटर लिए हुए हूँ। प्याज को हमें कट करना है, तो इसे कट कर लेते हैं। बहुत ही बारीक बारीक हमें कट करना है। प्याज कट हो गया है और टमाटर का हमें पेस्ट बनाना है। अब ग्रेवी के लिए यहाँ पे मैं कढ़ाई में दो बड़े चम्मच रिफाइंड ले रही हूँ और दो बड़े चम्मच ही इसमें घी का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। जैसे थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद साबुत मसाला डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं सात से आठ काले मिर्च, एक टुकड़ा दालचीनी का ले लेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा, तीन से चार लौंग, दो हरी इलायची, एक तेज़पत्ता, इन सबको तेल में डाल देंगे और हल्का सा खुशबू आने तक इसे फ्राई करेंगे। मसालों में से खुशबू आने लग गया, अब इसमें प्याज डाल देते हैं। अब प्याज को हमें अच्छे से कलर आने तक फ्राई करना है। फ्राई करते समय गैस का फ्लेम को मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम में इसे फ्राई नहीं करेंगे। तो देखिए प्याज में से हल्का सा कलर आ गया है। अब इसमें मसाला डालेंगे, उसका तैयारी कर लेते हैं। तो एक बाउल लेंगे, बाउल में डाल देंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच ही डालेंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च थोड़ा सा कम ज़्यादा अपना पसंद के अनुसार ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा चम्मच किचन किंग मसाला डालेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका, ज़रूर डालें। और दो छोटा चम्मच यहाँ पे लेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। इन सबको हमें एक पेस्ट बनाना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो ये हमारा जो मसाला वाला जो पेस्ट है बनके तैयार है। अब प्याज भी फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा कस्तूरी मेथी और हरा धनिया का जो डंठल होता है वो मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच। और मसाला वाला पेस्ट डाल देंगे। इसे हमें लो फ्लेम में एक मिनट तक फ्राई करना है। तो देखिए फ्राई हो गया, ऑयल भी इसका सारा निकल चुका है इसमें से। और दो हरी मिर्च मैं बारीक कट करके ले रही हूँ और दो हरी मिर्च को इस तरह से स्लिट करके ले रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अनुसार लें। उसके बाद टमाटर वाला जो पेस्ट है वो डाल देंगे।
और साथ ही साथ यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा हल्दी और नमक। तो हल्दी मैं यहाँ आधा छोटा चम्मच ले रही हूँ और नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार लें, मैं यहाँ आधा छोटा चम्मच में ली हुई हूँ। और थोड़ा सा चीनी डालेंगे वन फोर टी स्पून। अभी इन सबको हमें लो फ्लेम में करके फ्राई करना है ऑयल रिलीज होने तक। और कंटिन्यू चलाते हुए हमें फ्राई करना है, इसे छोड़ना नहीं है, नहीं तो मसाला अगर कढ़ाई में सट जाएगा जिससे अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो ये देखिए प्याज टमाटर जो है अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसके बाद इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच काजू का पेस्ट। 10 से 12 काजू लेकर के थोड़ी देर फुला ले, उसके बाद पेस्ट बना लें तो इस तरह का काजू का पेस्ट मिल जाता है। इसे डालने के बाद हमें एक मिनट तक फ्राई करना है। तो ये भी फ्राई हो गया है। अब इसमें डाल देते हैं पानी। तो यहाँ पे मैं एक छोटा ग्लास पानी डाल रही हूँ और हमें गर्म पानी का इस्तेमाल करना है। वैसे ग्रेवी आप कितना पतला कितना थिक रखते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, तो पानी भी उसी हिसाब से आप डालें। अब पानी डालने के बाद हमें पाँच मिनट तक और इसे बॉईल करना है। तो ये देखिए ग्रेवी बहुत ही अच्छा सा हमारा जो तैयार है। इसके बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच क्रीम। ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हो। क्रीम डालने के बाद इसे मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया और वन फोर टी स्पून गरम मसाला। बस हमारा ग्रेवी तैयार है। अब kofta को कट कर लेते हैं। ये kofta कट करके ही सर्व किया जाता है। आप चाहे तो ऐसे ही सर्व कर सकते हो, लेकिन हमने इसमें कितना मेहनत किया है कट करने के बाद ही पता चलता है कि कितना सुंदर सा इसमें लेयर आया है। सर्व करने के लिए पहले ग्रेवी प्लेट में डालें, उसके ऊपर से हमें kofta को रखना है। तो यहाँ मैं थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ पहले पनीर डाल रही हूँ, इससे सुंदर लगेगा देखने में। और एक एक हरा धनिया डाल देंगे, इसके ऊपर से kofta रख देते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा जो kofta बनके तैयार है, देखने से ही लग रहा है कि कितना टेस्टी होगा। इस रेसिपी को आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए, सभी को बहुत पसंद आएगा। ट्राई करने के बाद अगर रेसिपी आपको पसंद आती हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। और आगे इसी तरह से अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.